आप देख रहे हैं TNB.
एक गांव ऐसा भी जो कोरोना महामारी से है सुरक्षित। जहां हर तरफ कोरोना की वजह से हाहाकार मचा हुआ है, तो वहीं एक गांव ऐसा भी है जो इस महामारी से अब तक पूरी तरह से सुरक्षित बचा हुआ है। जहां दिन रात हमें मौत की खबरें सुनने को मिल रही है, तो वहीं एक ऐसा भी गांव है जहां अब तक कोरोना से एक भी मौतें नहीं हुई है। जहां लाखों की संख्या में लोग कोरोना महामारी के शिकार हो रहे हैं, तो वहीं एक ऐसा भी गांव है जहां पिछले तेरह महीनों से एक भी कोरोना पॉजिटिव इंसान नहीं पाया गया है। सुनकर हैरानी होती है कि आखिर क्या अलग है उस गांव में कि इतनी भयानक महामारी से वो अब तक बचा हुआ है और उसके लोग अब तक अनछुए हैं। तो आइए आपको बताते हैं एक ऐसे गांव के बारे में जो इस वक्त एक मिसाल बनकर सामने आया है। हम बात कर रहे हैं राजस्थान के सीकर जिले के सुखपुरा गांव की, जहां पिछले तेरह महीनों में एक भी कोरोना पॉजिटिव पेशेंट नहीं पाया गया है। और इसकी वजह है कि कोरोना से संबंधित नियमों का पालन गांव के लोगों ने बड़ी ही सख्ती के साथ किया था। साथ ही पूरी सावधानी कोरोना के खिलाफ बरती गई है। पिछले साल जब कोरोना ने दस्तक दी थी, तभी से यहाँ के लोग सतर्क हो गए और उसी वक्त से लेकर अब तक सारे गांव वाले ने पूरे अनुशासन के साथ मिलकर काम किया है और अपने गांव को इस महामारी से बचाए रखने में सफल हो गए हैं। जब पिछले साल लॉकडाउन लगाया गया था, तब गांव वाले ने सरकार की मदद से गांव के मुख्य द्वार को बंद करवा दिया था। साथ ही गांव के बाहर से आने वाले पर पैनी नजर रखी जा रही थी। इसके साथ ही गांव में बाहर से प्रवेश करने वाले लोगों की जांच भी की जा रही थी। गांव के बाहर ही आइसोलेशन एंड क्वारंटाइन सेंटर बना दिए गए थे, जहां पर गांव वालों की तरफ से खाने पीने की सारी सुविधाएं तैयार की गई थी। इसके अलावा साफ सफाई का पूरा ध्यान रखा गया था, जिसके वजह से यह गांव खुद को इस महामारी से बचाने में सफल रहा है। जैसे कि आपने देखा कि कैसे तीन हजार लोगों की आबादी वाला यह गांव खुद को इस महामारी से बचाने में सफल रहा। इस गांव के बच्चे से लेकर बूढ़े ने हर नियम का पालन बड़ी सख्ती से किया और खुद को सुरक्षित रख पाए। आज के दौर में यह गांव मिसाल बन गया है और हमें भी इस गांव के लोगों से सीखना चाहिए और पूरी ईमानदारी से कोरोना गाइडलाइंस का पालन करना चाहिए, ताकि हम भी अपने आप को और अपने परिवार को सुरक्षित रख सकें। खबरों में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की और ताज़ा अपडेट्स के लिए लॉग इन करें www.thenationalbulletin.in।